Dear student, we have to discuss about early childhood education for sustainable development in Sweden. हमने स्वीडन के ऊपर गुफ्तगू कर रहे हैं और स्वीडन के अंदर जो प्री स्कूल लेबल किया गया वो वन से फाइव इयर्स को किया गया, लेकिन जो करिकुलम डिफाइन किया गया, कंटेंट डिफाइन किया गया, वो थ्री टू फाइव इयर्स का था। अब इसके अंदर जो फाइनेंस इन्वॉल्व हुआ, फाइनेंस में तीन लोगों ने रोल प्ले किया। पहला गवर्नमेंट ऑफ स्वीडन ने रोल प्ले किया फाइनेंस के अंदर, दूसरा म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन ने उसमें रोल प्ले किया और तीसरा फैमिली ने भी रोल प्ले किया। यानी अगर यूं समझें, अगर हम फाइनेंस के हवाले से बात करें तो परसेंटेज निकालें तो उसकी एक्स परसेंटेज गवर्नमेंट ने प्रोवाइड की, वाई परसेंटेज म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन ने प्रोवाइड की और जी परसेंटेज जो है वो फैमिली ने प्रोवाइड की। और वो प्रोवाइड करने के बाद फिर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन ने इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ली कि वो तमाम बच्चे जिनकी एज वन टू फाइव इयर्स होगी, उन तमाम की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन पर होगी। उनमें वो तमाम वालदेन भी शामिल हैं जो जॉब करते हैं और वो भी वालदेन शामिल हैं जो जॉब नहीं करते। अब ये देखें, ये दो फेज़ बनते हैं इसके। उनका भी राइट है जो वालदेन जॉब करते हैं। अब जो वालदेन जॉब करते हैं तो उनको लाजिम बात है कि उस स्टूडेंट के अंदर जो है ना तकरीबन सिक्सटीन मंथ्स जो है मदर और फादर को अब जब हम मिला के बात करते हैं तो उनकी टोटल जॉब्स आवर्स बनते हैं। इसका मतलब है कि दो माह वालिद और दो माह वालदा जो है वो जॉब नहीं करते, बल्कि उनको सैलरी मिलती है जो अप्रॉक्सीमेटली एटी परसेंट होती है, वो बच्चे की केयर करते हैं। अब आप अंदाज़ा लगा लें, इससे हमें इस बात का अंदाज़ा हो गया कि जब तीन से, क्योंकि इन्होंने लेबल किया हुआ है एक से पाँच साल तक का, प्री स्कूल की जब हम बात करते हैं वो एक से पाँच साल है, लेकिन जब early childhood education की बात करते हैं वो तीन से पाँच साल है। क्योंकि जब तीन से पाँच साल का बच्चा होगा और जब हम early childhood education की बात करेंगे तो उसके अंदर ये डिफाइन होगा। जब हम स्कूलिंग की बात करते हैं तो वो डिफाइन होगा उसके अंदर कि जी स्कूल का करिकुलम क्या है वो पहले डिफाइन किया जाएगा, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाएगी। जैसे स्वीडन को जो रिस्पॉन्सिबिलिटी थी वो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन को दे दी गई कि म्यूनसिपल कॉरपोरेशन ने प्री स्कूल को स्टैब्लिश करना है। अब म्यूनसिपल कॉरपोरेशन ने कैसे स्कूल को स्टैब्लिश करना है, क्या वो जितने दूसरे ममालिक हैं उन्होंने जो मॉडल अडॉप्ट किया क्या वो करेंगे कि जो पहले से स्कूल हैं उनके अंदर जो है वो एक रूम बनाएंगे और उसको जो है ना early childhood Education जो है ना उसको डिक्लेयर करेंगे और उसको स्टैब्लिश करेंगे। ये भी दुनिया में एक मॉडल था। दूसरा मॉडल तो ये था कि जहाँ पे early childhood केयर सेंटर है उसी को डिक्लेयर कर दिया जाएगा और उसके अंदर करिकुलम भी डिफाइन कर दिया जाएगा और उसके आवर्स डिक्लेयर कर दिए जाएंगे कि जितनी देर बच्चा केयर सेंटर में रहेगा उसको कौन कौन सी कौन कौन सी कॉम्पिटेंसीज उसके अंदर डेवलप की जाएंगी। अब दुनिया के अंदर बहुत से मॉडल दिए गए हैं। एग्जिस्टिंग स्कूल के अंदर स्टैब्लिशमेंट का मॉडल भी मौजूद है, डे केयर सेंटर के अंदर स्टैब्लिशमेंट का मॉडल भी मौजूद है, सेपरेट सेंटर्स बनाने का मॉडल भी मौजूद है, प्राइवेट सेंटर्स बनाने के भी मॉडल मौजूद है। दुनिया में ये तमाम मॉडल मौजूद थे और तमाम में दुनिया के अंदर मुख्तलिफ लोगों को इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई। स्वीडन के अंदर इसकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी थी वो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन को दी गई और उनसे इसके लिए कहा गया कि you will not suppose to charge money for principal, कि आप उसके लिए ये सर्विस प्रोवाइड करने के लिए जो है आप उनसे कुछ फिनांस, कोई मनी चार्ज नहीं कर सकते। लेकिन कुछ इदारे जो प्राइवेट थे उनको भी इजाज़त कर दे दी गई कि जो प्राइवेट इदारे हैं डे केयर सेंटर चला रहे हैं और जो डे केयर सेंटर चला रहे हैं उन डे केयर सेंटर के अंदर वो प्री स्कूल को लेबल करवाना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि म्यूनसिपल कॉरपोरेशन ने एट द सेम टाइम खुद भी रिस्पॉन्सिबिलिटी ली कि वो स्कूलों की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेगा और सेम करिकुलम और इश्यूज और तमाम चीज़ें जो हैं वो उसको एड्रेस किया गया। दूसरी तरफ जो प्राइवेट इदारे हैं उनको भी प्री स्कूलिंग की इजाज़त मिल गई और वो भी उसी को फॉलो करेंगे जो करिकुलम जो है वो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के स्कूल में लागू किया जाएगा वही प्राइवेट स्कूलों में लागू किया जाएगा।